नमस्कार, जयतु Bharat GST and Other Laws Discussion and Analysis के आज के अंक में आपका स्वागत है।
GST के अंतर्गत आने वाले हर करदाता को GST Identification Number या GST Registration Number लेना आवश्यक है, जिसे GSTIN भी कहते हैं। यह क्या दर्शाता है, कैसे GSTIN बनता है, इसी के बारे में आज के अंक में चर्चा करेंगे। सामान्यतः यह GSTIN 15 डिजिट का इस प्रकार से दिखता है, लेकिन यह जो 15 डिजिट है वह कैसे बनते हैं, वह और उनका क्या अर्थ है, वह आज के अंक में आपको विस्तार से जानकारी दे रहे हैं। यह जो 15 डिजिट है वह तीन भागों से बना हुआ है। इसको हम इस प्रकार से तीन हिस्सों में बांट सकते हैं। पहले दो डिजिट जो हैं वह स्टेट कोड को दर्शाते हैं, उसके बाद के जो 10 डिजिट हैं वह परमानेंट अकाउंट नंबर दर्शाते हैं और लास्ट के जो तीन डिजिट हैं वह GST की डिटेल्स दर्शाते हैं। अब यदि हम स्टेट कोड की बात करें तो जो शुरुआत के दो डिजिट हैं वह हमारे स्टेट कोड दर्शाते हैं। यह स्टेट कोड कहाँ से लिए गए हैं? तो यह स्टेट कोड लिए गए हैं जो हमारी जनसंख्या की गणना करते हैं हर 10 साल, जनगणना या सेंसस, उसमें जो स्टेट को कोड दिए गए हैं उन्हीं कोड को GST पर्पस के लिए स्टेट कोड के लिए अपनाया गया है। इसके बारे में यदि विस्तार से जानना चाहें तो आप देख सकते हैं यह जीरो वन जम्मू एंड कश्मीर को दिया गया था। अब जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख की अलग-अलग यूनियन टेरिटरी हो गई है। Himachal Pradesh zero two, zero three Punjab, zero four Chandigarh, zero five Uttaranchal, zero six Haryana, zero seven Delhi, zero eight Rajasthan, zero nine Uttar Pradesh, ten Bihar, eleven Sikkim. हमारे एग्जाम्पल में हमने स्टेट कोड 11 दर्शाया है तो वह देख के ही पता चलेगा कि यह टैक्स पेयर सिक्किम का है। 12 Arunachal Pradesh, 13 Nagaland, 14 Manipur, 15 Mizoram, 16 Tripura, 17 Meghalaya, 18 Assam, 19 West Bengal, 20 Jharkhand, 21 Odisha, 22 Chhattisgarh, 23 Madhya Pradesh, 24 Gujarat, 25 Daman and Diu, 26 Dadra and Nagar Haveli. अब इन दोनों को मर्ज करके एक ही यूनियन टेरिटरी बना दिया गया है। 27 Maharashtra, 28 Andhra Pradesh, 29 Karnataka, 30 Goa, 31 Lakshadweep, 32 Kerala, 33 Tamil Nadu, 34 Puducherry and 35 Andaman and Nicobar Island.
यह जो 15 डिजिट का GSTIN है उसका second main component permanent account number है। इस परमानेंट अकाउंट नंबर के 10 डिजिट होते हैं। यह परमानेंट अकाउंट नंबर के 10 डिजिट को भी हम मुख्यतः पांच हिस्सों में बांट सकते हैं। पहला हिस्सा तीन अल्फाबेट्स, उसके बाद में चौथा अल्फाबेट्स, उसके बाद में पांचवा अल्फाबेट, उसके बाद में चार डिजिट और लास्ट में एक अल्फाबेट। इनका क्या मतलब है, यह क्या दर्शाता है, यह भी विस्तार से देख लेते हैं। जो सबसे पहले यह तीन अल्फाबेट हैं वह सीरियल वाइज चलते हैं। जैसे शुरुआत में ट्रिपल ए, वह सीरीज खत्म होने के बाद ए ए बी, उसके बाद ए ए सी, ए ए डी, इस प्रकार से चलते चलते यह जेड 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 तक यह सीरीज चल सकती है। उसके बाद का जो चौथा अंक है वह है एंटिटी किस प्रकार की है वह दर्शाता है। यदि यहां पर P लिखा हुआ है तो यह प्रोपराइटर या इंडिविजुअल का केस दर्शाता है। यदि कोई इंडिविजुअल का परमानेंट अकाउंट नंबर है तो चौथा डिजिट P ही होगा। यदि चौथा डिजिट C है तो इसका अर्थ है कि यह टैक्स पेयर कंपनी है। इसी प्रकार से यदि H दर्शाया है चौथा कैरेक्टर तो वह हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली या HUF है। सिमिलरली यदि यहां पर A दर्शाया है तो वह एसोसिएशन ऑफ पर्सन्स है। आगे यदि चौथा डिजिट B है तो उसका मतलब बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स है। परमानेंट अकाउंट नंबर का चौथा डिजिट यदि G है तो यह permanent account number government agency का है। यदि चौथा डिजिट J है तो जो आर्टिफिशियल ज्यूरिडिकल पर्सन है कि वास्तव में वह कोई व्यक्ति नहीं है लेकिन कानून ने उसे आर्टिफिशियली एक व्यक्ति मान लिया है। जैसे कोई हिंदू गॉड गॉडेसेस होते हैं देवता, उन्हें भी टैक्स पर्पस के लिए आर्टिफिशियल ज्यूरिडिकल पर्सन मान लिया जाता है। उनके केस में यदि परमानेंट अकाउंट नंबर इश्यू हुआ है तो यह परमानेंट अकाउंट नंबर का चौथा डिजिट जे दर्शाया होगा। और यदि लोकल अथॉरिटी है तो उसके केस में एल होगा। लोकल अथॉरिटी अर्थात म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, पंचायत, ये जो भी हैं ये लोकल अथॉरिटी की श्रेणी में आते हैं। उनको जो परमानेंट अकाउंट नंबर इश्यू किया जाता है वहां पर परमानेंट अकाउंट नंबर का चौथा कैरेक्टर एल होगा। जहां पर एफ चौथा कैरेक्टर है परमानेंट अकाउंट नंबर का तो वह पार्टनरशिप फर्म या लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप फर्म होगी। और जहां पर चौथा कैरेक्टर टी है वह ट्रस्ट के लिए उपयोग में लिया जाता है। ट्रस्ट का परमानेंट अकाउंट नंबर होगा तो चौथा कैरेक्टर टी होगा। अब पांचवा कैरेक्टर हम यदि देखें तो वह भी अल्फाबेट में से ही होगा। पांचवा कैरेक्टर यदि व्यक्ति का है तो वह उसकी सरनेम दर्शाता है। जैसे किसी का सरनेम शाह है तो वह पांचवा कैरेक्टर एस होगा, या श्रीवास्तव है या सिंह है तो वह एस होगा। और व्यक्ति के अलावा के जितने भी एसएससीज हैं उनके केस में उस एंटिटी का नाम का जो प्रथम अक्षर होगा वह यह पांचवें कैरेक्टर के ऊपर दर्शाया जाएगा। यह जो परमानेंट अकाउंट नंबर है 10 डिजिट का, उसके शुरुआत के पांच जो कैरेक्टर हैं वह तो अल्फाबेट्स होते हैं, ए टू जेड में से वो कैरेक्टर्स आते हैं। उसके बाद के जो चार कैरेक्टर हैं वह न्यूमेरिकल होते हैं और वह सीक्वेंशियली दिए जाते हैं। जैसे कि पहले 0001, उसके बाद का जो पैन इश्यू होगा उसमें 0002, उसके बाद में 0003, उसके बाद में 0004, उसके बाद में 0005, इसी प्रकार से यह 9999 तक इश्यू हो सकता है। शुरुआत के तीन कैरेक्टर मैंने आपको जैसे बताया वह ट्रिपल ए से लेकर सीक्वेंशियली जेड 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 तक जा सकते हैं और यह चार जो कैरेक्टर हैं यह न्यूमेरिकल कैरेक्टर यह 0001 से लेकर 9999 तक जा सकते हैं। तो इनके कॉम्बिनेशन से ये शुरुआत के तीन अल्फाबेट्स और ये चार नंबर्स, इनके कॉम्बिनेशन से ही लगभग साढ़े सत्रह crore permanent account number unique PAN generate करके इश्यू किए जा सकते हैं। इसके अलावा जो मैंने आपको बताया चौथा कैरेक्टर है वह टैक्स पेयर की श्रेणी बताता है, वह इंडिविजुअल है या कंपनी है या फर्म है। और पांचवा कैरेक्टर इंडिविजुअल का सरनेम या अन्य टैक्स पेयर का नाम का प्रथम अक्षर, तो उस प्रकार से भी इसमें परमानेंट अकाउंट नंबर एक यूनिक जनरेट किया जा सकता है। और जो परमानेंट अकाउंट नंबर 10 डिजिट का है उसका जो दसवां डिजिट है वह अल्फाबेटिक चेक कैरेक्टर होता है, वह ऑलवेज अल्फाबेट ही होगा और वह चेक कैरेक्टर कंप्यूटर सिस्टम्स के द्वारा जनरेट किया जाता है। इस प्रकार से परमानेंट अकाउंट नंबर के यह 10 डिजिट बनते हैं। GSTIN में जो आपका परमानेंट अकाउंट नंबर है वह एज इट इज रख दिया जाता है। शुरुआत में दो स्टेट के कोड, उसके बाद में 10 कैरेक्टर परमानेंट अकाउंट नंबर के। लास्ट में जो तीन डिजिट हैं वह GST की डिटेल्स दर्शाते हैं। तो यह जो GST की डिटेल्स दर्शाने वाले डिजिट्स हैं तीन, उनको भी हम तीन अलग-अलग श्रेणी में बांट सकते हैं। जो जैसे इसमें वन जेड सी है तो वन क्या दर्शाता है, जेड क्या दर्शाता है और सी क्या दर्शाता है। तो जो ये वन है उस स्थान पर जो नंबर है वह एंटिटी का कोड दर्शाता है। आपको ज्ञात होगा जब शुरुआत में GST लागू हुआ था उस समय यह प्रावधान था कि कोई भी टैक्स पेयर एक राज्य में एक ही रजिस्ट्रेशन ले सकता है, लेकिन उसका कोई यूनिट SEZ में हो तो उसे अलग से रजिस्ट्रेशन लेना आवश्यक था। इसके अलावा यदि एक राज्य में एक से अधिक रजिस्ट्रेशन लेने हो तो उसके लिए कंडीशन यह थी कि उस टैक्स पेयर्स के सेपरेट बिजनेस वर्टिकल्स होने चाहिए। लेकिन बाद में इस रिक्वायरमेंट को हटा दिया गया है और अब कोई भी टैक्स पेयर एक स्टेट के अंदर एक से ज्यादा भी रजिस्ट्रेशन लेना चाहे तो वह ले सकता है। तो यहाँ पर यह जो डिजिट है यह आपका कौन से वहां रजिस्ट्रेशन नंबर है वह दर्शाता है। वन है तो आपने उस राज्य में फर्स्ट नंबर का जो रजिस्ट्रेशन लिया होगा वहां पर वन होगा, सेकंड रजिस्ट्रेशन होगा तो वहां पर टू होगा, थ्री लिखा है तो इसका मतलब यह उस राज्य में आपका थर्ड रजिस्ट्रेशन है। जो नेक्स्ट कैरेक्टर Z है वह शुरुआत में रिजर्व्ड रखा गया था फॉर फ्यूचर यूज, कि भविष्य में यदि कुछ उपयोग में आए तब उसका यूज करेंगे, इसलिए सभी टैक्स पेयर को वो Z ही लिखकर आता था। लेकिन अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि किसी राज्य में आपके यदि नौ से ज्यादा रजिस्ट्रेशन आप लेते हैं तो इस कैरेक्टर का यूज भी हो सकता है। आपका दस या ग्यारहवां रजिस्ट्रेशन है तो इस कैरेक्टर का यूज हो जाएगा। और जो लास्ट कैरेक्टर है पंद्रह डिजिट GSTIN का, वह अगेन चेक सम कैरेक्टर यह कंप्यूटर सिस्टम के द्वारा जनरेट होता है। इसी प्रकार से यह आपका पंद्रह डिजिट का GSTIN है और इसमें हर डिजिट, हर कैरेक्टर या ग्रुप ऑफ कैरेक्टर्स क्या दर्शाते हैं, वह कैसे बनता है, उसकी कंप्लीट डिटेल्स मैंने आज आपको इस अंक में देने की कोशिश की है।
आज के अंक में बस इतना ही। धन्यवाद। Please like, share and subscribe. आपको और किसी GST रिलेटेड विषय पर जानकारी चाहिए विशेषतः तो कमेंट्स में लिख सकते हैं। जय हिंद।